सब्सक्राइब कीजे हमारे इस चानल को और बेल आइकन जरूर दबाएं हमारे आज के इस बहुत ही खास वीडियो में जिसमें हम आपको बताएंगे ब्रशब राशी के बारे में बहुत ही महत्पूर बाते बंधू इसके पहले भी कई बार हमने ब्रशब राशी के बारे में बहुत सारी महत्पूर भविश्यवानिया की हैं जो कि शत्य प्रतिशत सही साबित हुई है और ऐसा आप लोगों ने हमें कमेंट करके बताया है तो बंदू इस वीडियो को भी देखने के बाद आप हमें कमेंट करके जरूर बतायेगा कि कितने प्रतिशत बातیں हमने जो बताई हैं वो आपकी जीवन से मिलती है, मेच करती है बंदू जितना हो सके इस वीडियो को आप व्रशब राशी वाले लोगों के साथ Facebook और WhatsApp पर जरूर शेयर करें क्योंकि आपके एक शेयर से किसी की जिन्दगी बन सकती है किसी की जिन्दगी बदल सकती है व्रशब राशी के और भी वीडियो स्पाने के लिए आप हमारे देशी भक्ती चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं व्रशब राशी के व्यक्ति व्यावहारिक, स्थाई और विश्वसनिय होते हैं जिन्दगी इनके सामने जैसी आती है ये उसी के हिसाब से अपने लक्षे की ओर लगातार आगे बढ़ते जाते हैं लेकिन इनकी चाल धीमी रहती है इनकी ताकत इनका स्थायत्वी इमानदारी और कड़ा संकल्थ होता है इन्हें अपने मार्क से डिगाने या इनका ध्यान भटकाना बहुत कठिन होता है ये एक बार लक्षे तय करने के पश्चात उस पर पहुँचकर ही मानते हैं ये जोखिम उठाने से घबराते हैं इसका कारण अववल तो यह है कि ये सुरक्षा पसंद होते हैं दूसरा कारण यह है कि ये आलसी होते हैं कुल मिलाकर ये अपने परखे हुए मार्क पर ही चलना पसंद करते हैं हालां कि ये बुरा नहीं है लेकिन इस आदत के कारण अक्सर ये नए कार्य का आनंद लेने से चूप जाते हैं ये सुरक्षा पसंद करने वाले लोग द्रिडता पूर्वक अपने वातावर्ण, काम, घर या विचारों से जुड़े रहते हैं. अन्य लोग इसे जिद्धीपन कह सकते हैं, पर ये इसे अपनी स्थायत्व की जरूरत कहते हैं. इससे इनका दिमाग नए परिवर्तनों को स् हीठ हो सकते हैं. लेकिन इनके जैसा द्रड संकल्प वाला दूसरा इनसान मिलना बहुत मुशकिल है. ये दबाव में शायद ही कभी आते हो। ये अमुमन शांती चाहते हैं. लेकिन इन्हें आप पीछे हटने वाला नहीं कह सकते हैं. ये धैर्यवान और विश्वसनिय होत लेकिन जब इनका गुस्सा शान्थ हो जाता है तो ये गौतम बुद्ध की तरह शान्थ हो जाते हैं, मानों की कुछ हुआ ही नहीं है, व्रिशब राशी के जातक कलाकार और संगीत अग्यभी हो सकते हैं, जीवन के सभी अच्छे क्षेत्र जैसे कला, संगीत, अच्छा को पसंद करने वाले होते हैं, और ये चाहते हैं कि ये सभी भौतिक सुक्सुविधाये इनके प्रियजनों को भी मिलें, ऐसे जातक अनोखे व्यक्तित वाले होते हैं, हालांकि इनका जिद्दीपन और आलसी होना ही इनकी बड़ी पहचान होती है, जिसके कारण अक्सर कई प्रकार की समस्याएं खड़ी होती हैं और इनके साथ व्यवहार करना कठिन हो जाता है, ये अपने आसपास की चीजों को बदलने के लिए कोई प्रयास भी नहीं करते हैं, नतीस्तन ये एक ही तरह की स्थितियों में फंस्ते रहते हैं, इनका जीवन साथ ही ऐसा होना चाहि जो इनकी स्थायत्व की इच्छा को पूरा करने में मददगार साबित हो